तो आप सबका एक नए वीडियो में बहुत बहुत welcome करती हूँ फ्रेंड्स।
देखिए आज हम लोग बनाने जा रहे हैं ये chocolate Garnishing और साथ ही माइक्रोवेव की जानकारी भी लेंगे। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा chocolate Garnishing बनेगा बिल्कुल bakery वाला बन बना के, के आप घर पे ही तैयार कर सकते हैं। और cake के ऑर्डर जब लेते हैं तो इस तरह की गार्निशिंग लगा के दीजिए तो बहुत पसंद किया जाता है। तो फ्रेंड्स आज हम लोग इस वीडियो में सिर्फ chocolate Garnishing ही बनाना नहीं सीखेंगे, पर हम लोग chocolate Garnishing बनाने के लिए इस माइक्रोवेव का इस्तेमाल करेंगे और माइक्रोवेव की पूरी जानकारी हम लोग इस वीडियो में लेंगे। माइक्रोवेव को इस्तेमाल कैसे करेंगे, इस माइक्रोवेव में हम लोग chocolate को मेल्ट कैसे करेंगे, कितनी देर तक हमें chocolate को मेल्ट करना चाहिए और माइक्रोवेव से जुड़ी और भी बहुत सी जानकारी है, कौन सा बर्तन इस्तेमाल करेंगे, तो सारा जानकारी लीजिए वीडियो में और आप भी बनाइए बहुत ही सुंदर सुंदर chocolate garnish.
और साथ ही पूरी डिटेल में जानकारी microwave यूज़ करने के बारे में। तो फ्रेंड्स ये मेरा एलजी का माइक्रोवेव है, माइक्रोवेव चारकोल वाला है ये, माइक्रोवेव प्लस कन्वेक्शन भी इसमें है और इसी में हम लोग ये chocolate Garnishing आज बनाएंगे। इसी में हम लोग chocolate को मेल्ट करेंगे, कैसे हम लोग माइक्रोवेव में यूज़ करेंगे मेल्ट करने के लिए, वो पूरी डिटेल में आपको बताती हूँ। ये बत्तीस लीटर का मेरे पास एलजी का माइक्रोवेव है और ये जो आप साइन देख रहे हैं यही माइक्रोवेव का साइन होता है। उसके बाद हमें मिल रहा है कन्वेक्शन और हमें ग्रिल भी मिल रहा है, साथ ही कॉन्वी भी हमें मिल रहा है। लेकिन हम बाकी चीज़ों को आज नहीं देखेंगे, आज हम लोग माइक्रोवेव को यूज़ करने के बारे में सीखेंगे कि chocolate Garnishing के लिए chocolate कैसे मेल्ट करेंगे। तो ये चीज़ आपको सीखना बहुत ज़रूरी है कि देखिए माइक्रो का साइन कौन सा होता है। देखिए इस तरह का ये वाला जो साइन है ना, ये माइक्रो का साइन यहाँ पर हमारे इसमें दिया गया है और पढ़ना भी है आपको नीचे, देखिए माइक्रो लिखा है और यहाँ पर ये कॉन्वी है। तो चलिए हम लोग अभी अभी जो है हम लोग ऑन किए हैं माइक्रोवेव को, देखिए यहाँ ज़ीरो आ रहा है। तो अब हम लोग देख लेते हैं, देखिए हमारा माइक्रोवेव ऑन हो चुका है और हमें करना है chocolate मेल्ट। तो ये मेरे पास मोडे का वाइट chocolate कंपाउंड है और इसको मैं यहाँ पे देखिए डाल दी हूँ बोल में। और यहाँ पर जब हम लोग डाल चुके हैं फ्रेंड्स, तो अब मैं आपको दिखला रही हूँ कि कैसे स्टार्ट हम लोग करेंगे। यहाँ पे जो स्टार्ट बटन है मेरा यहाँ पे, ये थर्टी मिन सेकंड के लिए अपने आप ही सेट हो जाता है माइक्रो में। देखिए थर्टी सेकंड के लिए अपने आप ही ये सेट कर लेता है थर्टी सेकंड, वो भी माइक्रो में। तो ये जो चारकोल वाला है ना एलजी का मेरा, अगर आपके पास भी है इस तरह का, तो ये इसी तरह से काम करता है। और देखिए यहाँ पे देखिए बिल्कुल बाएं तरफ आप देख रहे हैं माइक्रो और उसमें ना वेव का जैसे साइन बना हुआ है, ठीक है, यही माइक्रो है। उसके बाद ग्रिल है, उसके बाद कॉन्वी है और उसके बाद सॉरी ग्रिल है, उसके बाद कन्वेक्शन है, उसके बाद कॉन्वी है।
तो यहाँ पे देखिए स्टार्ट बटन देख रहे हैं ना दाहिने तरफ, यही थर्टी सेकेंड को ऐड किया अपने से ही माइक्रो के लिए, बस एक बार दबा देना है और माइक्रो में ये थर्टी सेकंड के लिए ले लेगा और फिर थर्टी सेकंड बाद अपने आप देखिए यहाँ एंड हो जाएगा, एंड का लिखा हुआ आ रहा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको जब भी chocolate को मेल्ट करते हैं तो chocolate को बहुत ही हिसाब से आपको मेल्ट करना है माइक्रोवेव में, बिल्कुल थर्टी सेकंड का ही समय दीजिएगा हर बार। और थर्टी सेकंड बाद निकाल के देखिए, देखिए आप देख सकते हैं कि बिल्कुल तली में हल्का हल्का सा पिघलना स्टार्ट हो चुका है। और ये कन्वेक्शन, सॉरी ये माइक्रोवेव जो है अंदर से बाहर की तरफ हमारा कोई भी चीज़ जो हम लोग डालते हैं वो पकाता है या गर्म करता है। तो नीचे आप देख सकते हैं हल्का हल्का मेल्ट हो गया है, लेकिन अभी और मेल्ट करना है तो चलिए फिर से डालते हैं इसको फिर से थर्टी सेकेंड के लिए। तो जब भी chocolate मेल्ट कर रहे हैं थर्टी सेकेंड का समय दीजिएगा, ज़्यादा का समय मत दे दीजिएगा। और यहाँ देखिए थर्टी सेकेंड यहाँ अपने आप ही नीचे स्टार्ट बटन पे माइक्रो में सेट कर लेता है, बस एक बार दबा देना है। देखिए माइक्रो का साइन आ रहा है ऊपर और थर्टी सेकेंड अपना वो ले लिया और फिर ये एंड होगा, फिर खोलेंगे हम लोग। देखिए यहाँ पर खोल रहे हैं और खोलने के बाद देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा chocolate हो गया है मेल्ट। आप देख सकते हैं कि अंदर की तरफ से ज़्यादा मेल्ट हुआ है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि माइक्रोवेव में अंदर से बाहर की तरफ पकता है कोई भी चीज़। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा ये ग्लास का बोल है ना, तो ये ग्लास का बोल इतनी जल्दी ठंडा होगा नहीं, अभी ये गर्म ही रहेगा, इसीलिए जो बचा कुचा chocolate है ना इसमें घुमाते घुमाते ही पिघल जाएगा। इसीलिए बहुत ज़्यादा देर तक chocolate को नहीं डाल देना है, वरना ये क्या होगा, जमा जमा सा हो जाएगा, मेल्ट नहीं होगा और कई बार chocolate जैसे जला भी हो जाता है, तो वो चीज़ नहीं करना है। इसको अच्छे से मिलाते रहना है और ये ना बिल्कुल एक सार हो जाएगा। और इसका ये एक रीज़न है कि हम लोग जो है ना ये मोटा ग्लास का बोल इस्तेमाल कर रहे हैं और ग्लास का बोल अभी थोड़ी देर तक गर्म ही रहेगा, इसीलिए ये chocolate को मेल्ट करता चला जाएगा। देखिए मैंने जो chocolate लिया है उसको मैंने पाइपिंग बैग में डाल लिया है और पाइपिंग बैग में ये गार्निशिंग शीट के ऊपर मैं कुछ इस तरह से डाल रही हूँ। देखिए तो पाइपिंग बैग में डालकर इस तरह से बस डिज़ाइन करना है आगे पीछे करके। हम मैं इस तरफ से दे रही हूँ, आप वैसा सीधा सीधा भी मार सकते हैं हाथ। तो देखिए यहाँ पर हमने वाइट chocolate कंपाउंड से कुछ इस तरह से कर दिया और अब दूसरे में भी हम लोग कर देते हैं, क्योंकि यहाँ दो गार्निशिंग शीट में मैं बनाने जा रही हूँ अपना ये chocolate Garnishing. तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी हम लोग कुछ इसी तरह से आगे पीछे करके देखिए इसको लगा दिए हैं।
और इसके बाद इसको हमें सेट होने देना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ा सा मेरे पास chocolate बच गया है तो इसको मैं सिलिकॉन वाले मोल्ड में डाल दूँगी। क्यों बर्बाद करना, इसको भी बना लेते हैं। तो सिलिकॉन वाला मोल्ड भी आपको ऑनलाइन मिल जाता है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा होता है, बहुत सुंदर सुंदर इसमें गार्निशिंग निकलता है। और नया नया cake बना रहे हैं ना तो मोल्ड ले लीजिए, बहुत आसानी होगा। और देखिए वो वाइट कंपाउंड तो हमारा सेट हो रहा है, यहाँ हम लोग डार्क कंपाउंड ले रहे हैं चॉप करके। देखिए ये है वाइट कंपाउंड और ये है मेरे दाहिने हाथ में, देखिए ये है मेरा पास डार्क कंपाउंड। ये डार्क कंपाउंड एक सौ पच्चीस रुपये का मुझे मिल गया आधा किलो, और वो आधा किलो का दाम ज़्यादा है, वन नाइन्टी उसमें लिखा हुआ है। तो अगर कहीं पर आपको होलसेल रेट में मिल जाता है, कम रेट में मिल जाता है तो देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, वैसे ही मैंने माइक्रो करके थर्टी सेकेंड का अपना डार्क कंपाउंड को भी जो है ना मेल्ट कर लिया है। देखिए देखिए एक चीज़ और बतला देती हूँ जो chocolate के साथ अक्सर प्रॉब्लम होती है। chocolate जैसे आप लेके आए और उसको खोले, कुछ दिन भी इस्तेमाल नहीं होता है ना, तो थोड़ी भी हवा लगती है तो वो ना दाना दाना जैसे हो जाता है मेल्ट करने के टाइम पे। तो ये चीज़ क्यों होता है ना कि मतलब हम लोग जब chocolate लेके आते हैं, थोड़ा सा भी हवा लगता है बाहरी तो वो ख़राब होने लगता है। इसलिए कोशिश करना होता है कि हमने जल्दी chocolate को ख़त्म करें। लेकिन अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है, सारा chocolate मेल्ट नहीं हो पा रहा, तो ऐसा छन्नी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। chocolate मेल्ट कर लीजिएगा, फिर इस छन्नी में डालिएगा और फिर दबा दबा के दूसरे बर्तन में निकाल लीजिएगा। अगर छोटा मोटा दाना वगैरह रह जा रहा है और नहीं गल रहा है तो यस आप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ मेरा देखिए chocolate अच्छे से गल गया है और इस chocolate को हम लोग ये जो हमारा सेट हो गया है ना वाइट chocolate कंपाउंड, उसके ऊपर डाल देंगे गार्निशिंग शीट के ऊपर। तो वो नीचे जो है वो पूरे अच्छे से सेट हो गया है वाइट वाला। उसी के ऊपर हम लोग ये डार्क वाला डाल रहे हैं देखिए, और इसको हम लोग पैलेट नाइफ से ऐसे फैला लेंगे। देखिएगा bakery वाले इसी तरह से बना के बहुत सारा गार्निशिंग एक साथ तैयार कर लेते हैं। ऐसा करने से एक साथ आप बहुत सारा गार्निशिंग तैयार कर पाएंगे। फ्रेंड्स, इसको अच्छे से फैलाने के बाद अभी मेरे पास डार्क कंपाउंड फिर से मुझे मेल्ट करना पड़ेगा क्योंकि इस वाले गार्निशिंग शीट में ही वो ख़त्म हो गया। चलिए हम लोग फिर से मतलब मेल्ट करेंगे और उस वाले गार्निशिंग शीट में डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको थोड़ा सा सेट होने देना है। कच्चा में अभी हम लोग चाकू इस पर नहीं चलाएंगे। अभी ना इसमें को थोड़ा सा भी कच्चा है, हल्का सा सेट हो जाएगा। देखिए कुछ इस तरह का सेट हो जाएगा आपका कि आप जब उंगलियों से छुएंगे तो आपकी उंगली में नहीं लगेगा, पर ये पूरी तरह से अभी सेट नहीं हुआ है। और इसी स्टेज पे हमें कट कर लेना है क्योंकि पूरा सेट होने के बाद आप इस तरह से कट नहीं कर पाएंगे इसको। तो कुछ ऐसा ही सेट हो जाए जैसे आधा से थोड़ा सा ज़्यादा सेट हो जाए और उसके बाद कट कर लीजिए और फिर से सेट होने दीजिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने काटने के बाद गार्निशिंग को सेट होने दिया था, तुरंत मैं नहीं निकाल रही थी।
मैंने इसको सेट होने दिया कुछ देर और, और जब पूरी तरह से सेट हो गया ना तब मैंने ये गार्निशिंग को देखिए एक एक करके निकालना स्टार्ट किया। आप देख सकते हैं कितना सुंदर हमारा गार्निशिंग बनके रेडी हुआ है। और निकालने के टाइम पर आपका एक दो टूटेगा भी तो इसमें कोई आ, बात नहीं है, वो वो तो होता ही है बनाने के टाइम पे। और यहाँ पर देखिए हो क्या रहा है ना, मेरी बेटी यहाँ बगल में आके खड़ी हो गई है और बोल रही है कि दो मुझे। तो भाई काम अगर आप कर रहे हैं ना तो हमारे मेरे मेरे साथ तो ऐसा आपके साथ भी ज़रूर होता होगा कि टैक्स देना पड़ता है काम करने का। तो यहाँ काम करने का टैक्स दे रही हूँ कि भाई लो भाई तुम आप तुम लो, तुम जाओ ताकि मैं यहाँ पूरा ख़त्म कर सकूँ काम को। तो क्या बोलेंगे, छोटे बच्चों के साथ काम करना बहुत मुश्किल है। मतलब जिनके पास छोटे बच्चे हैं ना वही जान सकते हैं इस बात को कि छोटे बच्चों के साथ काम करना सच में बहुत मुश्किल होता है लेडीज़ लोग के साथ, क्योंकि लेडीज़ लोग को बच्चों को भी देखना होता है और अपना काम भी देखना होता है। तो क्या करेंगे दोस्तों, आ, मतलब बच्चे हैं और ये लालच का चीज़ भी है chocolate, तो क्या करें, उन्हें तो पसंद ही होता है chocolate इतना। तो देखिए यहाँ पर ना मैं बातों बातों में देखिए सब निकाल ली और और जो मतलब टूटा फूटा है उसको हटा देंगे। यहाँ पर एक शीट से हमने निकाल लिया ना, अब दूसरा वाला निकालेंगे तो उसके लिए फिर से मैं chocolate देखिए यहाँ पर मेल्ट करने जा रही हूँ और मेल्ट करने के बाद हम लोग फिर इसमें भी डाल लेंगे। दोस्तों थर्टी सेकेंड के बाद एक बार निकालिएगा तो इस तरह से एक बार मिला भी दीजिएगा। इससे क्या होगा कि नीचे वाला जो मेल्ट हो गया ऊपर आ जाएगा और ऊपर वाला चला जाएगा नीचे, और फिर से थर्टी सेकेंड के लिए डाल दीजिएगा। अगर आपको जितना देर भी करना है आगे मेल्ट तो उस हिसाब से अपना टाइम दे दे के कर लीजिएगा। तो बीच बीच में चला दीजिएगा अगर नहीं मेल्ट हुआ है तो एक एक बार। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हम लोग कर लेंगे मेल्ट और दूसरा वाला गार्निशिंग शीट को भी हम लोग कर लेंगे तैयार। ये देखिए हो गया है मेल्ट और देखिए इसको भी डाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स माइक्रोवेव में कौन सा बर्तन यूज़ करना है इसकी भी जानकारी आपको दे दूंगी इसी वीडियो में। डिटेल में आपको बता दूंगी कि कौन सा बर्तन आपको इस्तेमाल करना चाहिए जब आप माइक्रोवेव का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। और ये देखिए यहाँ पर हमने पूरा फैला लिया, इसको भी थोड़ा सेट हो जाने देंगे और फिर इसको भी देखिए हम लोग कट कर ले रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए कट कर रहे हैं और आप देख सकते हैं कि ये कितना सेट हुआ है। आप देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना सेट हुआ है। बस पूरा सेट हो जाने मत दीजिएगा वरना ये कटने में हो जाएगा मुश्किल। तो यहाँ पर अच्छे से मैं पकड़ भी पा रही हूँ, इतना सेट हो गया है और कट कर दे रही हूँ इसको। तो इस तरह से हम लोग अपना पूरा गार्निशिंग बना करके रेडी कर लिए हैं। तो मुझे दो शीट में आज बनाना था और दोनों ही हमारा देखिए बन गया है। और आने वाली वीडियो देखते रहिएगा फ्रेंड्स, इस गार्निशिंग को ना इस्तेमाल करके मैं cake बनाना भी आपको बतलाऊंगी। तो cake की video next video next video देखिएगा, उसमें आ जाएगी। और इसी गार्निशिंग को हम लोग तैयार लगाएंगे उसमें। देखिए शाइन देख सकते हैं, कितना सुंदर शाइन हमारे गार्निशिंग में आया है। और आप भी बनाइए, इस तरह का गार्निशिंग तैयार करिए और bakery जैसा cake बना के रेडी करिए, आपके कस्टमर बहुत खुश हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये रहा chocolate Garnishing, इसको किसी डब्बे में डाल करके आप रख सकते हैं और कुछ दिन तो आराम से आपका चल जाएगा cake वगैरह को सजाने के लिए। तो नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स, इसी गार्निशिंग को लगा करके मैं cake बनाऊंगी और लेयरिंग भी दिखलाऊंगी, सब कुछ दिखलाऊंगी उसमें cake पूरा मेकिंग cake का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये वाइट वाला भी ना, जैसे मैंने जिसमें डाला था सिलिकॉन मोल्ड में, वो भी हो गया। और मैंने ये मतलब जेल का डब्बा मेरे पास था, इसी में डाल दिया सारा गार्निशिंग और इसको ढक्कन लगा के बस रख देना है। अगर ज़्यादा गर्मी है तो आप फ्रिज में कहीं नीचे जगह पर रख दीजिएगा। तो फ्रेंड्स हाँ, आपको मैं बतलाने जा रही थी कि माइक्रोवेव में आपको कौन सा बर्तन इस्तेमाल करना चाहिए। अभी आपने देखा था मैंने ग्लास का बोल इस्तेमाल किया था। तो फ्रेंड्स जो यहाँ पे आप बर्तन देख रहे हैं बाएं साइड में, मतलब स्टील या एल्युमिनियम या कोई भी मेटल आपको माइक्रोवेव में नहीं डालना है। इस बात का बिल्कुल आप ध्यान रखिए, क्योंकि ये सावधानी बरतना बहुत ज़रूरी है। और आप अगर इस्तेमाल कर रहे हैं माइक्रोवेव में तो प्लास्टिक और कांच के बर्तन इस्तेमाल करिए, लेकिन वो माइक्रोवेव सेफ़ होने चाहिए। माइक्रोवेव सेफ़ के नाम से आपको ऑनलाइन भी बर्तन मिल जाते हैं, मार्केट में भी मिल जाते हैं। तो ग्लास के बर्तन और प्लास्टिक के बर्तन, प्लास्टिक का चम्मच, यही आप डालिएगा माइक्रोवेव में। प्लास्टिक और ग्लास छोड़ के मेटल आप कभी भी यूज़ मत करिएगा माइक्रोवेव में। तो माइक्रोवेव से जुड़ी जानकारी आज आपको मिली। आपने देखा कि हम लोग कौन सा बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर से दोहरा देती हूँ कि कोई भी मेटल वाला बर्तन, चम्मच, कुछ भी माइक्रोवेव में नहीं डालिएगा।
डाल सकते हैं प्लास्टिक के बर्तन और ग्लास के बर्तन।
और वो भी माइक्रोवेव सेफ होना चाहिए, वही अच्छा रहता है। तो इस तरह से हमने तैयार कर लिया गार्निशिंग और सीखा माइक्रोवेव को इस्तेमाल करके chocolate मेल्ट करना। और फ्रेंड्स अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप डबल बॉयलर का इस्तेमाल करके अपना chocolate मेल्ट कर सकते हैं। डबल बॉयलर में आपको गर्म पानी के कटोरे के ऊपर अपना chocolate वाला कटोरा रखना है और नीचे की भाप जब chocolate वाले कटोरे में लगेगी तो chocolate मेल्ट होने लगेगा। बस पानी सट, सटना नहीं चाहिए नीचे का, ध्यान रखिएगा कि भाप उसमें लगती रहे उसकी तली में और आपका chocolate ऊपर मेल्ट होता चला जाएगा। चलाते रहिएगा, आराम से मेल्ट हो जाएगा। यही होता है डबल बॉयलर मेथड। तो यही वाले cake की वीडियो लेकर के आऊँगी, ज़रूर देखिएगा और आप जुड़े रहिए और सीखते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सब अपना खूब अच्छे से ख्याल रखिए दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.